आमतौर पर लोगों को कमर दर्द की दिक्कत हो जाती है। बहुत ज़्यादा देर एक ही पोजीशन में बैठे रहना, टेढ़े मेढ़े सोना या फिर थकान भी कमर दर्द का कारण बन जाता है। लेकिन शरीर में पोषक तत्वों की कमी भी इस दर्द की वजह हो सकती है। विटामिन बी ट्वेल्व ऐसा ही विटामिन है जिसकी कमी शरीर में दर्द की दिक्कत पैदा कर सकती है। Vitamin B twelve blood cells को हेल्दी रखने के साथ ही शरीर में एनर्जी बनाए रखता है। इस विटामिन की कमी होने पर व्यक्ति जल्दी थकने लगता है और शरीर में कई हिस्सों के हिस्सों में खासकर कमर में दर्द होने लगता है। जानिए इस तरह इस कमी को दूर करने के लिए खान पान में बदलाव किए जा सकते हैं और कौन से उपाय कारगर साबित हो सकते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर कर दीजिएगा और अगर चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिएगा। पास में ही बेल आइकन है उसको भी प्रेस कर दीजिएगा जिससे मेरे आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंच जाए। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। घरेलू नुस्खों की बात करें तो पीठ के दर्द को दूर करने के लिए हल्दी वाला दूध बेहद ही फायदेमंद साबित होता है। हल्दी में एंटी इन्फ्लेमेटरी और एंटीऑक्सीडेंट गुण हड्डियों के दर्द को दूर करने में कारगर होते हैं। कमर के निचले हिस्से में हो रहे दर्द से छुटकारा पाने के लिए रात में सोने से पहले हल्दी वाला दूध पी लिया जाए तो उससे दर्द में काफ़ी आराम मिलता है। इसके लिए एक गिलास दूध में आप आधा चम्मच हल्दी मिलाएं। हर्बल टी भी बहुत ही कारगर होती है कमर दर्द को दूर करने के लिए। अदरक और ग्रीन टी को मिलाकर बनाई गई हर्बल टी कमर दर्द से राहत देने में मददगार होती है। इसके सेवन के लिए ग्रीन टी बनाते हुए अदरक के छोटे-छोटे टुकड़ों को मिलाएं और पका लें। एंटी इन्फ्लेमेटरी गुणों से भरपूर ये चाय दर्द को सोख लेगी और आपको तुरंत आराम मिलेगा। कमर के दर्द में गर्म पानी से नहाना या फिर बाथ टब में कुछ देर गर्म पानी के अंदर बैठने पर आराम मिल सकता है। आप गर्म पानी की सिकाई भी ले सकते हैं जिससे आराम मिले। हालांकि ध्यान दें कि पानी का तापमान बहुत ज़्यादा ना हो जिससे त्वचा जलने लगे। एक्सरसाइज भी बहुत अच्छा तरीका है कमर दर्द को दूर करने के लिए। अपने बैठने और सोने के पोस्चर पर ध्यान दें। कंधों को पीछे सीधा रखकर बैठें और ज़रूरत से ज़्यादा ना झुकें। इसके अलावा हल्की फुल्की एक्सरसाइज करें जिससे हड्डियां अकड़ी ना रहें। साथ ही बहुत देर तक बैठे या खड़े ना रहें।
जानकारी पसंद आई हो तो लाइक शेयर करना ना भूलें और आपके अपने चैनल को सब्सक्राइब करें। Thanks for watching.